हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे फ्रेंड्स फाइनली ये आप लोगों का N C V T M I S का ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि फ्रेंड्स यहाँ पर डीजीटी का आप लोगों का जो भी ITI exam का नोटिस आता है वो फाइनली आप लोगों का इसी website N C V T M I S की ऑफिशियल वेबसाइट पर आता है सबसे पहले। तो यहाँ पर आज आप लोगों का एक लेटर आ चुका है जो कि फाइनली मैं आज आप लोगों को उसी के माध्यम से आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप लोगों का ITI का जो एग्ज़ाम है वो आप लोगों का यहाँ पर शिफ्ट के माध्यम से आप लोगों का लिया जा रहा है। तो यहाँ पर जिन छात्रों का शिफ्ट के माध्यम से एग्ज़ाम हो रहा है तो यहाँ पर आप लोगों का बारह शिफ्ट का आप लोगों का एग्ज़ाम लिया जाएगा, ठीक है। अगर इसके बाद कोई भी स्टूडेंट छूटता है तो उसके बाद उसका एग्ज़ाम लिया जाएगा। और जो छात्र यहाँ पर ITI का एग्ज़ाम दे रहे हैं उन लोग यहाँ पर उनका जो एग्ज़ाम फ़ीस है उनका यहाँ पर सबमिट हुआ है, उसके बाद ही उनका हॉल टिकट आ रहा है, ठीक है। उसके बाद ही उनका एग्ज़ाम लिया जा रहा है। जो छात्र यहाँ पर एग्ज़ाम फ़ीस को सबमिट नहीं करते हैं तो उनका एग्ज़ाम यहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि उनका हॉल टिकट ही जारी नहीं होगा। क्योंकि आपका CBT का एग्ज़ाम हो रहा है यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के माध्यम से, तो आप लोगों का तीन सौ छिहत्तर रुपये आपको फीस पेमेंट करना है। इसके बाद ही आप लोगों का हॉल टिकट आता है, इसके बाद आप लोगों का एग्ज़ाम होता है। अगर जो छात्र यहाँ पर एग्ज़ाम फीस नहीं देता है तो उनका एग्ज़ाम नहीं होगा, उनका हॉल टिकट ही नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों का बहुत से डाउट्स, बहुत से क्वेश्चन आ रहे हैं कि सर मैंने तो फीस को पेमेंट कर दिया है बट मेरा हॉल टिकट भी आ चुका है, अब यहाँ पर मेरा एग्ज़ाम जब हो रहा है तो वहाँ पे मेरा रोल नंबर ही फिल नहीं हो पा रहा है और ना ही मेरे क्वेश्चन सही से आ पा रहे हैं। मेरा क्वेश्चन का नंबरिंग चेंज हो रहा है बट क्वेश्चन चेंज नहीं हो रहा है, और जब मैं क्वेश्चन को सॉल्व कर लेता हूँ तो मेरा सबमिट ही नहीं हो पाता है क्वेश्चन पेपर, ठीक है। तो ऐसे ही डाउट्स आप लोगों का आ रहे हैं, तो फाइनली मैं आज आप लोगों का क्लियर कर दूंगा इस वीडियो में। और यहाँ पर आप लोगों का कुछ नोटिस भी आया है जिसके माध्यम से मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो जितने भी छात्र यहाँ पर ITI का परीक्षा देने वाले हैं या दे चुके हैं, चाहे ITI के फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो, चाहे सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हो, चाहे आल बैक परीक्षा के स्टूडेंट हो, सभी लोगों को मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। क्योंकि जितने भी छात्र ITI फर्स्ट ईयर के हैं यानी जिनका दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार इक्कीस सत्र में एडमिशन हुआ है, ऐसे छात्रों का दो साल का कोर्स है, ठीक है। और इन छात्रों का फर्स्ट ईयर है, तो ऐसे छात्रों का यहाँ पर जो एडमिशन है उनका दो हज़ार उन्नीस में हुआ था, तो उनका जो एग्ज़ाम है उसके लिए फाइनली उनका टाइम टेबल आ चुका है। उनका एग्ज़ाम ऑफलाइन माध्यम से इंजीनियरिंग ड्राइंग और ट्रेड प्रैक्टिकल का आप लोगों का लिया जाएगा ऑफलाइन सेल्फ सेंटर के माध्यम से।
और आगे आप लोगों को तैयारी करना है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि सर तैयारी वाला वीडियो लाइए कि इंजीनियरिंग ड्राइंग का क्वेश्चन किस प्रकार आएगा या फिर प्रैक्टिकल का क्वेश्चन किस प्रकार आएगा, तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा, ठीक है। बट यहाँ पर आप लोगों को नोटिस आया है तो मैं उसको बता दूँ। तो फ्रेंड्स आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे एक लाइक करिए, और आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोगों को इसे सब्सक्राइब कर लेना है। आपको नीचे एक रेड कलर का बटन दिखा सब्सक्राइब वाला, आप लोग उसे दबा लेना है और घंटे वाले को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लेना है। और फ्रेंड्स आप तक ITI जुड़ी सभी अंक से पहले आप तक पहुंचती रहेगी। और फ्रेंड्स आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम ग्रुप में आप लोग इसे शेयर कर दें, ताकि यह जो आपका क्वेश्चन है ये सभी स्टूडेंट को मालूम हो जाए कि आप लोगों का जो एक डाउट्स है सभी दोस्तों को आ रहे हैं। तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करें, टाइम ना वेस्ट किए। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं ITI परीक्षा 2021 ITI मार्च एग्जाम कैसे होगा, CBT OMR DGT का नोटिस जारी, first year second year back exam. यहाँ पर जितने भी छात्रों का चाहे ITI फ़र्स्ट ईयर हो, सेकेंड ईयर हो, चाहे बैक परीक्षा हो, जिनका एडमिशन यहाँ पर 2018 से लेकर 20 में हुआ है, चाहे 2019 से लेकर 2021 में हुआ है, चाहे 2019 से लेकर 2020 सत्र में हुआ है, चाहे उनका ITI एनसीवीटी बोर्ड से हो चाहे एससीवीटी बोर्ड से हो, सभी के लिए यहाँ पर बहुत ही बड़ी खबर आपका निकल के आ रही है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, मैं इस वीडियो में आपको एक न्यूज़ प्रकटन के माध्यम से आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप लोगों का दिया गया है ITI में होगी ऑनलाइन परीक्षाएँ। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों का बताया जा रहा है कि आप लोगों का जो ITI का परीक्षा होगा वो ऑनलाइन CBT के माध्यम से ही आप लोगों का लिया जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रही है जागरण ब्यूरो का न्यूज़पेपर है जो कि ये आज का इसमें आप लोगों का दिया गया है। कोरोना काल के चलते जुलाई 2020 में नहीं हो सकी व्यावसायिक कोर्सों की वार्षिक परीक्षाएं। Directorate general of training DGT ने औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में शुरू कराई है। कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन को ध्यान में रखते हुए यह परीक्षा ऑनलाइन मोड पर कराई जा रही है। राजकीय व निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को 12 चरण में व्यावसायिक कोर्सों की परीक्षा करानी है। जिले में पांच राजकीय संस्थानों में दो संस्थान के प्रशिक्षुओं को यह परेशान होना पड़ रहा है। इसके पीछे की वजह संसाधनों की कमी व इंटरनेट की समस्या है। यहाँ पर बता रहे हैं कि आप लोगों का जो ITI का एग्जाम है CBT के माध्यम से वो आपका बारह चरण यानी शिफ्ट में लिया जाएगा। और यहाँ पर आप लोगों का CBT का एग्ज़ाम तो हो रहा है, बट आप लोगों का बहुत सारा प्रॉब्लम आ रही है, जो कि यहाँ पर ITI छात्रों को बहुत सारा परेशानी झेलना पड़ रहा है कि उनका पहले तो यहाँ पर जो संसाधन यानी जो उपकरण आप कंप्यूटर वगैरह आपका है ये सब उपलब्ध नहीं है, और सबसे ज़्यादा आपका इंटरनेट की व्यवस्था का यहाँ पर परेशानी हो रही है, जिस वजह से ट्रेड से जुड़े दूसरे संस्थानों के प्रशिक्षु परीक्षा देने को मजबूर है। जिले में पाँच राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान जी I T I यानी government I T I Bighapur, Purwa, Fatehpur, Chaurasi, Hasanganj व उन्नाव हैं। वही जिले भर में दस अलग अलग निजी संस्थान हैं। वह वर्ष 2018 से लेकर 20 व वर्ष 2019 से लेकर 20 की वार्षिक परीक्षाएँ कोरोना काल की वजह से समय समय रहते हुए शुरू नहीं हो सकी, जिसके अब संपादित कराने का कार्य डीजीटी कर रहा है। यहाँ पर बता रहे हैं कि जिन छात्रों का 2018 से लेकर 2020 तक में एडमिशन हुआ है, चाहे 2019 से लेकर 2020 में हुआ है, नहीं फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के लिए, ठीक है, तो उनका जो एग्जाम था अभी तक वहाँ शुरू नहीं नहीं हुआ था, क्योंकि आप लोगों का सर्वर डाउन हुआ था, जिसकी वजह से आप लोगों का एग्जाम को रद्द कर दिया गया था। लेकिन अब उनका एग्जाम जो है वो डीजीटी फाइनली ले रहा है। तो यहाँ पर चौबीस फरवरी तक आयोजित होने वाली परीक्षा दो पाली में कराई जा रही है। इसके लिए संस्थानों में एक कंप्यूटर लैब तैयार कराया गया है। ऑनलाइन परीक्षा पहली बार होने से प्रशिक्षुओं को परेशानी होना पड़ रहा है। सबसे सबसे ज़्यादा दुश्वारी हसनगंज व फतेहपुर चौरासी जी I T प्रशिक्षुओं को हो रही है। यहाँ पर इंटरनेट की बेहतर सुविधा न होने और नवीनतम तकनीकी वाले कंप्यूटर की कमी के कारण प्रशिक्षुओं को परेशान होना पड़ रहा है। उन्नाव जी I T I के प्रधानाचार्य वी के वर्मा ने बताया है कि 24 फरवरी तक परीक्षा करानी है। डीजीटी की ओर से जो शेड्यूल तहत परीक्षा सुबह 10 से दोपहर एक बजे, दोपहर दो से शाम पाँच बजे तक संस्थान में कराई जा रही है। अभी तक ऑफलाइन परीक्षा होती थी, यह पर केंद्र परीक्षा निर्धारित होते थे। इस बार ऑनलाइन परीक्षा संस्थान में ही कराई जा रही है। यहाँ पर बता रहे हैं कि आप लोगों का जो ITI का परीक्षा हो रहा है वो आप लोगों का ऑनलाइन CBT के माध्यम से लिया जा रहा है, ठीक है। और आप लोगों का बारह चरण का आप लोगों का एग्जाम हो रहा है। अगर जो भी स्टूडेंट बारह चरण के बाद छूटता है तो उसका एग्जाम दोबारा लिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर डीजीटी का बहुत ही बड़ा यहाँ पर घपला किया गया है, क्योंकि आप लोगों का पहले तो सर्वर डाउन ही नहीं ठीक हो रहा है। आप लोग जब ITI का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आप लोगों का सर्वर स्लो हो जा रहा है और आप लोगों का एग्ज़ाम रद्द कर दिया जा रहा है। तो क्या जिनका रद्द हुआ है उनका एग्ज़ाम नहीं होगा? तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स, यहाँ पर डीजीटी की वजह से आप लोगों का सर्वर डाउन की वजह से आप लोगों का एग्ज़ाम रद्द हुआ है। तो आप लोगों का चौबीस फरवरी जैसे ही आप लोगों का ख़त्म होता है, इसके बाद जितने भी आप लोगों का एग्ज़ाम रद्द हुआ है वो उनका एग्ज़ाम लिया जाएगा, ठीक है। या फिर जिनका किसी भी कारणवश सबमिट नहीं हो पाया है या एग्ज़ाम नहीं दे पाए हैं तो उनका भी एग्ज़ाम लिया जाएगा बाद में। आप लोगों का जब एग्ज़ाम एग्ज़ाम फीस आप लोग सबमिट किए होंगे तो आपको एक स्लिप मिला होगा, ठीक है। तो उसी को आपको अपने ITI संस्थान के प्रिंसिपल को दिखाना है। इसके बाद आप लोगों का आपके ITI संस्थान जो है वो आपका बात करेगा जी ITI से। इसके बाद आपका एक एक्सेल सीट बनेगा जिसके माध्यम से आप लोगों का फिर से एग्ज़ाम ले लिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को टेंशन नहीं करना है। और यहाँ पर जितने भी छात्रों का दो हज़ार उन्नीस से लेकर इक्कीस सत्र में एडमिशन हुआ है उनके लिए भी यहाँ पर बहुत ही बड़ी खबर है, उनका टाइम टेबल जारी हो चुका है। आपको मेरे आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर वहाँ से टाइम टेबल को देख लीजिए। और यहाँ पर आप लोगों का जो एक एक मार्च से आप लोगों का एग्जाम होना स्टार्ट है, जो कि एक मार्च से तीन मार्च तक आप लोगों का इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल का आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है, वो भी ऑफलाइन सेल्फ सेंटर के माध्यम से। इसके बाद आपका जो CBT exam है वो आपका भी डेट जारी होगा, उसके बाद आपको बताया जाएगा, ठीक है। धन्यवाद।